हाय गाइस, इस वीडियो में आज मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी दूंगा कि कितने एप्लीकेशंस इंडियन गवर्नमेंट ने और बैन करें, पहली जानकारी। दूसरी इंपॉर्टेंट जानकारी कि snack Video क्या Chinese application है और क्या ये भी बैन हो सकता है नए नियम के हिसाब से, तो आपको पूरी वीडियो में जानकारी मिलेगी। इस वीडियो में अंत तक का बने रहिएगा। India में 59 एप्लीकेशंस बैन होने के बाद, जो कि 30 जून 2020 को बैन हुए थे, जिसमें कि TikTok नंबर वन लिस्ट में था, उसको बैन होने के बाद अभी तक का TikTok की वापसी की कोई जानकारी सुनिश्चित नहीं हुई है। किसी भी सूत्रों के अनुसार अभी तक का TikTok में India की वापसी अभी तक का नहीं पता लग पा रही है कि India में वापस से TikTok कब रिलॉन्च होगा। आज एक अहम जानकारी आई है कि इंडियन गवर्नमेंट ने वापस से 118 एप्लीकेशंस को बैन किया है, जिसमें कि PUBG जो काफ़ी लोगों के दिलों में राज करता था वो भी बैन हो गया है। काफ़ी लोग इसको बैन होने से खुश भी होंगे, क्योंकि काफ़ी लोग चाहते थे कि एप्लीकेशन बैन हो जाए, क्योंकि काफ़ी सारे युवकों का दिमाग उसी में लगा रहता था और काफ़ी सारे युवकों की उसमें मृत्यु भी हुई है इस एप्लीकेशन के चक्कर में, PUBG एप्लीकेशन के चक्कर में। क्योंकि PUBG एप्लीकेशन एक Chinese application था, इसलिए इंडियन गवर्नमेंट ने उसको बैन कर दिया। बैन करने का एग्जैक्ट रीज़न ये दिया गया है कि एप्लीकेशन इसलिए बैन हुआ है क्योंकि ये एप्लीकेशन सिक्योरिटी कंसर्न यानी कि सिक्योरिटी थ्रेट की वजह से ये एप्लीकेशन India में बैन हुआ है। ये सबसे अहम जानकारी है। अगली अहम जानकारी जो काफ़ी लोगों के लोगों के दिमाग में क्वेश्चंस होगा कि क्या snack Video एक Chinese application है। मैं इसका आपको पूरा आंसर देता हूं कि क्या snack Video इंडियन एप्लीकेशन है कि जापानीज़ है कि चाइनीज़ है। गाइज, snack Video एक Chinese application है। इसको जन्म देने वाला वो टेंसेंट कंपनी है जो कि एक चाइनीज़ कंपनी है और ये कभी भी रडार में आ सकता है। अगर आपने आज का न्यूज़ आर्टिकल देखा हो तो 118 एप्लीकेशंस को बैन होने के साथ में दो सौ सड़सठ यानी कि 267 एप्लीकेशंस इंडियन गवर्नमेंट के रडार में है, जो कि कंटिन्यूअस मॉनिटर करे जा रहे हैं। अगर उनमें कोई भी सिक्योरिटी थ्रेट पाया गया तो वही वो एप्लीकेशंस वापस से बैन हो जाएंगे। मे बी उसमें snack application हो सकता है। snack application काफ़ी टाइम से लुका छुपी का गेम खेल रहा है, लोगों की इंडियन गवर्नमेंट की निगाहों से बच रहा है। बट गाइज, मेरी बात मानिए, काफ़ी लंबे समय तक का ये एप्लीकेशन नहीं बच सकता है और कभी ना कभी इंडियन गवर्नमेंट की निगाह में आएगा। तो मैं आप लोगों को एक ही चीज़ बोलूँगा कि किसी भी एप्लीकेशन को परमिशन देते वक्त आप ध्यान से देखिए कि आप क्या-क्या उसको राइट्स दे रहे हैं अपने मोबाइल का डेटा देखने के लिए। क्या आप उसको फ़ोन कॉन्टैक्ट दे रहे हैं, क्या उसको अपनी गैलरी दे रहे हैं, जो भी दे रहे हैं सोच समझ के परमिशन दीजिएगा। जब आप किसी एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में डाउनलोड करते हैं तो वो आपसे परमिशन मांगता है, उस परमिशंस को ध्यान से पढ़ के उसके बाद दीजिएगा, जिससे कि आप किसी भी दुविधा में ना पड़े बाद में।
इसी तरीके की धमाकेदार इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे चैनल में बने रहिएगा, आपको लेटेस्ट जानकारियाँ मिलती रहेंगी।